Indian Navy के ssc मतलब शॉर्ट सर्विस कमीशन ऑफिसर्स की पोस्टिंग होनी है और इस सेशन के लिए नोटिफिकेशन आया है। दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं zeroperiod. Indian Navy के इस नोटिफिकेशन की आज हम लोग चर्चा करेंगे। चर्चा से पहले मैं आपको बता दूं, 14 सितंबर की डेट पर यह नोटिफिकेशन आ चुका है और 29 सितंबर 2024 इसके लिए लास्ट डेट होगा। तो कहने का मतलब आपके पास समय थोड़ा कम है, तो 29 सितंबर से पहले पहले आप इसे ऑनलाइन सबमिट कर पाएंगे। किस किस ब्रांच में कितनी कितनी और क्या-क्या क्वालिफिकेशन ज़रूरी है ये हम समझेंगे। Applications are invited from eligible unmarried men and unmarried women candidates for the for grant of short service commission, जिसे ssc के नाम से पुकारा जाता है, uh, for course commencing on June 2025 onwards at Indian Naval Academy, uh, Kerala. Candidates must fulfill condition of nationality as laid down by the government of India. तो भारतीय अविवाहित पुरुषों एवं महिलाओं के लिए ये अवसर है और कहाँ-कहाँ कितनी कितनी वैकेंसी है वो हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले जनरल सर्विस gs जिसे कहा गया है हाइड्रोकेडर, इसमें BE BTech in any discipline with 60% marks ज़रूरी है। 56 वैकेंसीज है including 6 hydro. Man and woman maximum of 15 vacancies in GS X and 2 vacancies in GX hydro for women. और इसके लिए एज लिमिट, अ, छः जुलाई, दो, दो जुलाई 2000 से लेकर के 1 जनवरी 2006 के बीच तक का मांगा गया है। फिर उसके बाद दो कैटेगरी एक साथ, दो से तीन कैटेगरी एक साथ समझिए, बी, सी और डी। इसमें पायलट है, नेवल एयर ऑपरेशंस ऑफिसर है जिसको एयर क्रू कहा गया है, फिर एयर ट्रैफिक कंट्रोलर है। ये तीन आपके पास मिलेंगे। इनकी तीनों के लिए मैं एक साथ इस तक पढ़ रहा हूँ क्योंकि इन तीनों में BE oblique BTech in any discipline with 60% marks मांगा गया है। Candidate must have 60% aggregate marks in class 10th and 12th and minimum 60% marks in English in class 10th और 12th। तो ये सारी, अ, योग्यताएं आपके अंदर होंगी तभी आप ये तीन पदों के लिए आवेदन कर पाएंगे। इसमें 24, 21 और 20 पद कुल मिलाकर के बताए गए हैं। पायलट के 24 हैं, नेवल एयर ऑफिसर ऑपरेशन के 21 हैं और एयर ट्रैफिक कंट्रोलर के 20 हैं। इसमें तीनों में आपका man and woman, man and woman, man and woman, दोनों, अ, तीनों में दोनों कैटेगरी के लोग अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट 2 जुलाई 2001 से 1 जुलाई 2006, अ, शुरू के दो में बताई गई है और तीसरे में 2 जुलाई 2000 से 1 जुलाई 2004 तक की लिमिट बताई गई है। तो एज लिमिट का विशेष रूप से आप ख्याल रखें किन पदों के लिए कितनी और क्या एज लिमिट बताई गई है।
फिर लॉजिस्टिक में है तो इसमें 20 पद हैं कुल मिलाकर के और एज लिमिट इसमें 2 जुलाई 2000 से 1 जनवरी 2006 तक का बताया गया है और मैन और वुमेन दोनों इसमें एलिजिबल हैं। इसके लिए जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसमें B E oblique B Tech in any discipline with first class or M B A with first class or B S C oblique B Com oblique B S C I T with first class along with P G diploma in finance, logistic, supply chain management, supply chain management, material management या फिर एम सी ए हो oblique M S C I T with first class. ये क्वालिफिकेशन ज़रूरी है क्योंकि ये पद जो है वो लॉजिस्टिक को लेकर के है। आगे बढ़ते हैं, अगला जो कैटेगरी है वो है नेवल आर्मेंट का। तो इसमें B E oblique B Tech with minimum sixty percent marks in mechanical, automation, electrical, electrical and electronics, electronics, micro electronics. तो इंजीनियरिंग की बहुत सारी ब्रांचेस का इसमें मेंशन किया गया है। आप जब नोटिफिकेशन को डाउनलोड करेंगे तो आपको ये पूरा डिटेल समझ में आ जाएगा। चूँकि काफ़ी लंबा इसमें क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया बताया गया, जिसमें फिजिक्स भी शामिल है, जिसमें मेटलर्जिकल शामिल है, जिसमें केमिकल शामिल है, तो आप उसको अपने लेवल पर स्टडी कर लें। 16 पद यानी कि 16 वैकेंसी इसमें आती है। 2 जुलाई 2000 से लेकर के 1 जनवरी 2006 के बीच का आपका जन्म होना ज़रूरी है और मैन या वुमेन दोनों ही इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। अब हम पहुंचते हैं education ब्रांच में। इसमें education ब्रांच में आपको पहला लिखा है 60% marks in MSc maths oblique operation research with physics in BSc. BSc में आपका फिजिक्स हो और एमएससी maths हो 60% मार्क्स को लेकर के, या फिर 60% मार्क्स एमएससी हो जिसमें फिजिक्स अप्लाइड फिजिक्स हो विथ maths इन बीएससी। उल्टा बोल रहे हैं ये, दोनों तरह का कॉम्बिनेशन होगा, maths विथ फिजिक्स हो या फिर फिजिक्स विथ maths हो। फिर तीसरा है 60% marks in MSc chemistry with physics in BSc. BSc में आपका पीसीएम फिजिक्स हो केमिस्ट्री के साथ और एमएससी आपकी केमिस्ट्री में हो। फोर्थ है BE oblique BTech with minimum 60% marks in mechanical engineering. फिर है B oblique BTech with minimum 60% marks electrical, electronics and telecom electronics and communication engineering. ये इसके ब्रांचेस बताए हैं। छठवां जो है वो 60% marks in M Tech from recognised university in any of the following discipline. Discipline कौन कौन से हैं? M Tech thermal, M Tech communication system, और ये दो ऑप्शन आपके पास हैं। इनमें 8 पद हैं, इनमें 6 पद हैं, 7 पद हैं, और दोनों में, ये तीनों में एक तरह से कहूँ मैं, एज लिमिट 2 जुलाई 2000 से लेकर के 1 जुलाई 2004 के बीच की बताई गई है।
अगला जो कैटेगरी है वो है आपका इंजीनियरिंग ब्रांच का, टेक्निकल ब्रांच का। तो इसमें इंजीनियरिंग ब्रांच जिसमें जनरल सर्विस कहा गया है, B E B tech with minimum sixty percent marks in, ये बहुत सारे ब्रांचेज इसमें भी दिए गए हैं। मैं चाहूँगा कि आप इसे डाउनलोड करके समझ लें, क्योंकि इसमें एयर स्पेस भी दिया गया है, ऑटोमोबाइल्स भी दिया है, मेटलर्जी भी दिया गया है। थर्टी सिक्स प्लेसेस यहाँ पर वेकेंट हैं, सीट्स अवेलेबल हैं, जिसमें 2 जुलाई 2000 से लेकर के 1 जनवरी 2006 के बीच के जन्मे लोग आवेदन कर सकते हैं। आखिरी जो है वो इलेक्ट्रिकल ब्रांच का है, जिसमें B E B tech with minimum sixty percent marks in electrical, electronics और बहुत सारे ब्रांचेस का उल्लेख किया गया है। फोर्टी टू वैकेंसी इसमें आ रही है और इसमें भी एज लिमिट वही है जो मैंने आपको पहले बताई है। तो दोस्तों इस तरह से मैंने आपको ये पूरी डिटेल बताई कि किस किस कैटेगरी में कितने कितने पद हैं, कितने कितने लोग वहाँ पर रिक्वायर किए जा रहे हैं। तो आप अपने क्वालिफिकेशन के हिसाब से इसमें अप्लाई कर पाएंगे, उसे एक बार चेक कर लेंगे। ये पूरा जो नोटिफिकेशन है उसका Pdf मैं आपको लिंक के थ्रू अवेलेबल करा रहा हूँ, आप वहाँ से जा कर के इसे देख लें और फिर उसके हिसाब से अपने जो विषय हैं उनका निर्धारण कर लें जहाँ पर आपको आवेदन करना है। फिर इसमें बहुत सारी और चीज़ें दी गई हैं जिससे आपको इस नोटिफिकेशन के माध्यम से समझना पड़ेगा। और who can apply का एक पूरा सेक्शन है, पॉइंट थ्री में आप जब पढ़ेंगे तो आपको ये बातें समझ में आ जाएंगी, स्पेशली एज लिमिट वगैरह को लेकर के। और आगे मैं देख लेता हूँ इसको। सिलेक्शन प्रोसेस, सिलेक्शन प्रोसेस के लिए लिखता है the selection process is as follows, short listing of application will be based on normalised marks obtained by the candidate in the qualifying degree. जो क्वालिफाइंग डिग्री है उसका नॉर्मलाइज मार्क्स को देखेंगे। Marks obtained by the candidate in the qualifying degree will be normalized using formula mentioned to join Indian Navy website. इनकी जो वेबसाइट है उसमें मार्क्स का कैसे नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा उसका पूरा डिटेल है, तो आप वहां पर जाकर के उसे समझ सकते हैं कि आपने जितने मार्क्स पाए हैं उनका नॉर्मलाइजेशन ये कैसे करेंगे, तो उसके बेसिस पे आपको पता चल जाएगा। फिर आगे के बहुत सारे प्रोसेस के स्टेप्स इस पे दिए गए हैं। फिर मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा वो बताया गया है। उसके बाद ट्रेनिंग होगी, प्रोबेशन पीरियड का उल्लेख किया गया है, और उसके बाद how to apply जो सबसे ज़रूरी है आपके लिए वो आप समझ लीजिएगा इसमें डाउनलोड करने के बाद। आ, इसमें how to apply में आपको online अप्लाई करना है। मैं बेसिक चीज़ आपको बता देता हूँ। Correct filling up to personal particular detail are to be filled up as given in the matriculation certificate. जो आपकी बारहवीं कक्षा की सर्टिफिकेट या दसवीं कक्षा की सर्टिफिकेट होती है उसको आधार बना करके आपको डेट ऑफ बर्थ और नाम सारी चीज़ों को एंट्री करना है, और किसी भी चीज़ में कोई किसी भी तरह का की डिस्क्रिपेंसी ना हो इस बात का ध्यान रखें।
और उसके बाद इसमें और कोई बड़ी बात नहीं कही गई है। एक और जानकारी आपको देता चलूँ, ये जो क्यूआर कोड है इसको स्कैन करके आप, आप online अप्लाई का प्रोसेस और जान सकते हैं। Scan this QR code to apply online. Online apply करने के लिए इस क्यूआर कोड को आप स्कैन कर सकते हो। मोटी मोटी बातें मैंने आपको बता दी। लास्ट डेट मैंने आपको पहले ही बता दिया था, चौदह सितंबर की डेट पे ये रोजगार समाचार में प्रकाशित हुआ है और बहुत जल्द आपको इसको भर के भेज देना है। अगर आप ऑनलाइन मोड में एप्लीकेशन सबमिट कर रहे हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि with in date with in time आप अपना एप्लीकेशन सबमिट कर लें। और किसी भी तरह की कोई डाउट हो तो इन्होंने एक कुछ मेल आईडी भी कहा दिया हुआ है, वहाँ पर भी आप अपने मेल करके पूछ सकते हैं। वेबसाइट पे जाएंगे तो आपकी सारी शंकाओं का समाधान भी हो जाएगा और किस तरह से आपके नॉर्मलाइजेशन किए जाएंगे मार्क्स के, वो भी उन्होंने अपने वेबसाइट पर रखे हैं, तो आप वहाँ जा कर के उसे भी समझ सकते हैं। तो कुल मिलाकर के दोस्तों ये ssc यानी कि short service commission of Indian Navy का एक छोटा सा विज्ञापन था जो मैंने आपके साथ शेयर किया। आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो आप ज़रूर इसमें आवेदन करें। शुभकामनाओं के साथ इस वीडियो को मैं यहीं पर विराम दे रहा हूँ। फिर आपसे बात करेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।